भगवान ने कहा सखियो पती कैसा भी हो पती को नहीं छोड़ना चाहिए मैया पती कैसा भी हो पती भगवान ऐसा हम नहीं कह रहे हैं भगवान कह रहे हैं पती की सेवा करना नारी का धर्म है पती कौन होता है मैया पती कौन होता है दुस्मन पती कौन भगवान इसलिए हर इस्तरी को अपने पती को क्या मानना चाहिए आप भगवान मानती है अपने पती को सही कहा है आप मानती है जय हो भगवान जी की अजय सही आपको भगवान मानती है आप धमका तो नहीं बोलो यह अगर जस्ती तो नहीं किसी के दवाव में तो नहीं बोल रहे है आप अपने पती को भगवान मानती है हाँ या ना कहा आपके पती नहीं आए आते तो पूछ लेते मैय आप मानती हो पती को भगवान आप से बूच रहे हैं नहीं यह मंग हाई बगल वाली मैय आप से पती को भगवान मानते हैं आप हाँ या ना पती देवताई बता देंगे आप भगवान हैं पतनी के लिए नहीं पती को भगवान की तरफ पूजना चाहिए यदि भगवान पत्थर से प्रगट हो सकते हैं प्रहलाद के लिए तो पती से भी प्रगट हो सकते हैं आप पत्नियों के लिए इसलिए भगवान को कहीं और ना देखकर पती मैं भी देखा करो सब में देखो पर पती ये भगवान है पती की सेवा पती की आज्या भगवान है देखो सेवा पतनी केवल सेवा करे पती अच्छा पतनी तो चलो भगवान माने पर पती का धर्म क्या है पती का भी कोई धर्म होता है कि ने केवल पतनियों का ही होता है चलो बताओ पती का धर्म क्या हो आप बताओ आप अपनी पत्नी को क्या मानते हो लक्षमी आप क्या मानते हो तो सम्मान करते हो पत्नी का आधर करते हो, खुश रखते हो के मारते रहते हो मारते तो नहीं है पत्नी पर हाथ तो नहीं उठाते आप जी करो कौन उठाता है हाँ पती का धार में है देखो पतनी पती को भगवान माने और पती पतनी को देवी माने सम्मान करे हमारी लिए हमारी पतनी लक्षमी और पतनी के लिए पती नारायन तो हो गए ना लक्षमी नारायन तो घर में लक्षमी नारायन ग्रहस्ती ऐसे चलती है आप लोग ना ग्रहस्ती चला पाते हैं नहीं चला पाते कुछ लोगों की तो कटी हो जाती है तलाक हो जाता है डिवा सित्यादी आप जानती है जरा जरा बातों में माय के चली गई पती पतनी अलग हो गए पती पतनी में तालमेल होना चाहिए अच्छे एक बात मुझे जरह बताओ पती और पतनी में ज़्यादा समझदार किसका होना जरूरी है कौन ज़्यादा समझदार होता है तो ग्रहस्ती चलती है पती या पतनी आप बताओ पती आप बताओ पती पतनी आप बताओ पती पतनी आप बताओ पतनी दौनों नहीं दौनों तो समझदार हों तो बड़िया लेकर फिर भी यदि दौनों में एक को ये कहना पड़ है कि भाई इन दौनों में जादा समझदार जादा जिम्मेदार कौन है किसके होने किसके जिम्मेदार होने से ग्रहस्ती बढ़िया चलती है किसके? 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 किसके मैया? हाँ पुरुस से ज़्यादा पत्नी को समझदार होना चाहिए क्योंकि पुरुस के कंधे पर एक कुल की जिम्मेदारी है नारियों के कंधे पर दो दो कुलों की जम्मेदारी है माबाप का कुल और साथ ससुर का पती का कुल